डॉक्टरों को भगवान का दर्जा दिया जाता है। डॉक्टरों के उपचार से लोगों को नया जीवन दान मिलता है। वहीं एक डॉक्टर ऐसा भी हुआ जिसका ब्रेन डेड होने के बाद भी परिजनों की अनुमति से अंगदान किया गया। इससे दो लोगों को नया जीवन दान मिला। मुंबई निवासी डॉक्टर सतीश कैलाश चौरसिया पिछले कुछ सालों से nagpur के किम्स किंगवे हॉस्पिटल में चिकित्सक के रूप में सेवा दे रहे थे। उनकी किडनी खराब हो चुकी थी। कुछ साल पहले ही उनकी पत्नी शैली ने उन्हें अपनी एक किडनी दान दी थी।
लेकिन अंग प्रत्यारोपण सफल नहीं हो पाया था, इसलिए डॉक्टर चौरसिया उपचार के साथ डायलिसिस कराते थे। 15 अप्रैल को उन्हें मस्तिष्क में पैरालिसिस अटैक आया था। किम्स किंग्सवे अस्पताल में उनका उपचार शुरू था। लगातार तीन दिन उपचार करने के बावजूद प्रतिसाद नहीं मिला। उनके मस्तिष्क की पेशियाँ मृत होने से ब्रेन डेड होने की पुष्टि हुई। इसके बाद उनकी पत्नी शैली व मां पूनम ने उनके अंगदान का निर्णय लिया। परिजनों द्वारा अंगदान की अनुमति मिलने से इसकी जानकारी जोनल ट्रांसप्लांट कोऑर्डिनेशन सेंटर यानी जेडीसीसी को दी गई। सेंटर ने राष्ट्रीय अंगदान प्रत्यारोपण समिति को सूचना दी। समिति ने जरूरतमंद मरीजों की सूची की पड़ताल की। सूची के अनुसार सिकंदराबाद के किम्स किंग्सवे अस्पताल में महिला मरीज को फेफड़े, मुंबई के हीरानंदानी अस्पताल में एक पुरुष मरीज को हृदय व nagpur के किम्स किंग्सवे अस्पताल में 50 साल के पुरुष को लीवर की आवश्यकता होने का पता चला। ग्रीन कॉरिडोर अंग ऑर्गन रिट्राइवल समिति को अलर्ट कर ग्रीन कॉरिडोर तैयार किया गया। सिकंदराबाद व मुंबई में अंग पहुंचाए गए, लेकिन सिकंदराबाद की महिला पर फेफड़े प्रत्यारोपित नहीं हो पाए। nagpur व मुंबई के मरीजों पर अंग प्रत्यारोपित किए गए, ऐसा जेडीसीसी के अध्यक्ष डॉक्टर संजय कोलते ने बताया।